आप देख रहे हैं जन्मंच खबर बेताहाशा बिजली के बिल से ग्रामीन परेशान ग्रामीनों ने की बिजली विभाग से शिकायत बेताहाशा बिजली के बिल से निजात दिलाने की मान उन्नाव चनपत के पुर्वा ब्लॉक अंतरगत आने वाले गाउं रत्वसिया में बिजली के बढ़ते बिल को लेकर ग्रामवासियों ने जिलाकारेकारिनी सदस्य संजे शुकला के नेत्रित्व में दिया ग्यापन गाउं में फरवरी माह में पूर्व निर्धारित दर से बिला रहा था परंतु इसके बाद मई जून जुलाई अगस्त में प्रतिमाह लगभग विद्यूत बिल किसी का एक हजार किसी का दो हजार किसी का पंद्रह हजार तक आ रहा है जबकि गाउं वाले बताते हैं कि घर में लाइट एवं पंखा के इत्तर और अन्य किसी कार्य में बिजली का उप्योग नहीं करते हैं गाउं वालों ने मीटर को शुध किये जाने को लेकर अधिशासी अभियंता मध्यचल विद्यूत उप्खन को ग्यापन देने पहुँचे अधिशासी अभियंता छुट्टी पर होने के कारण नहीं मिल सके वही पर मौझूद भाजपा जिलाकार रिकारिनी सदस्य संजय शुकला ने लोगों की परेशानी को देखकर और ग्राम प्रधान के साथ स्ट यो ऑफिस जाकर स्ट यो को ग्यापन दिया जिस पर S.O. ने तुरंट मीटर एजेंट को निर्देशत किया कि गाउं जाकर फीडिंग ले और उसको सही करे और जो भी उचित बिल होगा वही जमा करे करोना काल में जहां लोगों की कमाई बन है वही इस तरह के बेतहाशा बिजली बिल से ग्रामीन काफी परेशान है देखना यह होगा कि विभाग ग्रामीनों की समस्या का समाधान कब तक करता है जन्वंच खबर के लिए उन्नाव के पुर्वा से मनीश गुपता की रिपोर्ट तो इसको लेकर सिकायत कहा करने जा रही है जन्मंच खबर के साथ